फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज बहुत अच्छी रेसिपी बनाने वाली हूँ। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि नवरात्रि चल रहा है और कई लोग व्रत रखते हैं तो उसमें ऑप्शन नहीं होता है कुछ मीठा खाने का। तो चलिए, टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और आज बनाएँगे हम बहुत अच्छा सा व्रत के लिए मीठा। तो चलिए बनाएँगे हम आज लौकी की बर्फ़ी। और लौकी की बर्फ़ी हेल्दी भी होती है और हमने इसमें चीनी या गुड़ बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। तो आप सोचोगे कैसे बनाई है तो बताऊंगी आगे। तो देखिए, पहले तो हम ले रहे हैं ये लौकी। तो लौकी है, ये हमारा एक केजी की लौकी है। इसका हमने क्या करना है ना, छिलका उतार देना पहले। हमने इसे अच्छे से धुल लिया है और इसका छिलका हटा देना है। तो इस तरह से छिलके को हम हटा देते हैं और जब भी आपको छिलिए, पेपर लगा के छिलिए ताकि हमारा जो काउंटर है बिल्कुल साफ़ रहे। तो अब देखिए हमने इसका छिलका उतार दिया है और इस तरह बड़े-बड़े टुकड़ों में इसे कट कर देते हैं। अब कट करने का रीज़न फ्रेंड्स ये है कि जो हम इसको कट कर रहे हैं ना, तो इसका हमें बीज वाला भाग बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो जो बीज वाला भाग है तो इसे हम निकाल देते हैं, जो सॉफ्ट होता है अंदर वाला ना, इसे हम निकाल देते हैं। खैर बीज तो नहीं है लौकी में, लेकिन फिर भी ये हमें बिल्कुल नहीं चाहिए और इसे हमें फेंकना भी नहीं है। आप जानते हो इसे क्या करो, आप दाल बनाओगे ना तो दाल में इसे डाल दीजिएगा, बहुत टेस्टी दाल बन के तैयार हो जाएगी। तो देखिए ऊपर ऊपर वाला हिस्सा हमने इस तरह से निकाल लिया है सभी पार्ट को और इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, अब हम लेंगे एक कद्दूकस लेते हैं और इसे क्या करेंगे, पतले वाले से नहीं भी, मोटे वाले से भी नहीं, बीच वाली साइज़ से हम इसे कद्दूकस कर लेते हैं। बहुत आराम से लौकी कद्दूकस हो जाता है फ्रेंड्स, सॉफ्ट होता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। मतलब बल्कि यूँ कहूँ कि जो गाजर होता है वो ज़्यादा हार्ड होता है तो उससे थोड़ी सी लगती है, लेकिन लौकी तो फटाफट हो जाती है। तो आप देख सकते हो हमारी लौकी हो गई है कद्दूकस। अब इसे पानी थोड़ा सा ना, अगर चाहो तो आप पानी निचोड़ो, आपका मन की बात है, आपका मन करे तो पानी निचोड़ो, नहीं तो आपकी लौकी ऐसे भी हो जाएगी। तो थोड़ा सा पानी निचोड़ देते हैं ताकि लौकी जो है जल्दी से ये भुनना स्टार्ट हो जाए, ठीक है। वैसे पानी छोड़ता है, बस थोड़ी सी पानी हम इस तरह निकालते हैं। आप कपड़े से भी इसे कर सकते हो, बट थोड़ी सी ही पानी निकालेंगे, ज़्यादा हम नहीं इसको करेंगे, इसलिए हम हाथ से ही कर दिए। चलिए हाथ अच्छे से साफ़ करिए और इस तरह से कर दीजिए, ठीक है। बस हमारी लौकी देखिए बिल्कुल ड्राई हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, चलते हैं गैस की तरफ, जहां हमने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है। तो इसमें डालेंगे दो चम्मच घी। पहले बहुत ज़्यादा घी हमें नहीं डालना है क्योंकि हमें लास्ट में भी थोड़ी सी घी की ज़रूरत पड़ेगी।
तो हम घी गर्म होते ही इसको डाल देते हैं लौकी को। और लौकी को हमें ज़्यादा मतलब अभी दूध वगैरह हमें ऐड नहीं करना है। लौकी को हमें इतना पकाना होता है कि मतलब बिल्कुल लौकी का टेस्ट ही नहीं आए। अगर लौकी का टेस्ट आएगा फ्रेंड्स तो कोई बर्फ़ी नहीं खा पाएगा। तो चलिए मिठाई का टेस्ट देना है तो आप इस तरह से लौकी को अच्छे से पहले घी के साथ भून लीजिए। जब भूनेंगे तो ये एक बहुत अच्छी सी खुशबू किचन में फैल जाती है। पूरे घर मतलब महकता है कि कुछ बन रहा है घी में। तो चलिए ये देखिए बिल्कुल ये ड्राई हो गई है। थोड़ी सी इसे ढक देते हैं ताकि और ये सॉफ्ट हो जाए। तो दो तीन मिनट के लिए मध्यम आंच पे इसे ढक के छोड़ देते हैं। और दो मिनट बाद हमने जब ढक्कन हटाया तो देखिए लौकी हमारी काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है और पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं है। अब हम इसमें क्या करेंगे, अब बताती हूँ ना आगे क्या करेंगे और बता रही हूँ। तो चलिए इस तरह से भुनेंगे। भुनना बहुत इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड्स, आराम से भुनिए, कोई जल्दी नहीं, बहुत ही रिलैक्स कीजिए। और ये देखिए हमने कोई चीनी का यूज नहीं किया है। आज हम इसमें डाल रहे हैं जो हम मिश्री भोग लगाते हैं भगवान जी को, उसी मिश्री को मैंने पाउडर करके और ये हमने कर दिया है, डाल दिया है इसमें, ठीक है। तो हमने इसमें कितना है, ये सौ ग्राम है, ठीक है। आप मीठा ज़्यादा खा पसंद करते हो तो आप इसमें डेढ़ सौ ग्राम कर सकते हो, बट मैं तो बहुत ही कम मीठा पसंद करती हूँ तो मैं इसमें सौ ग्राम मिश्री ऐड करी हूँ पिसा हुआ, ठीक है। और इसमें डाल दिया थोड़ा सा ड्राई फ्रूट। और हाँ, ये हमारा घर का बना हुआ जो नारियल होता है ना, उसका बूरा हमने बना लिया है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा आपके बर्फ़ी में। तो ये भी डाल दिए, तो मैंने ये कप ये भी ऐड कर दिया, मतलब ग्राम से बनाओ तो ये सौ ग्राम होंगे। और ड्राई फ्रूट वगैरह तो आपका ऑप्शनल है, अगर मन करे तो डालिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। थोड़ी सी इलायची हमने कूट के ऐड किया है फ्रेंड्स, कूटी हुई इलायची का फ्लेवर अलग आती है और जो हमारी पाउडर बनी हुई होती है वो अलग आती है। तो आप ऐसे कूट के ही डाल दीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। अब देखते हैं कि हमारी जो लौकी है बिल्कुल ये ड्राई है। अब इसके साथ हम क्या करने वाले हैं, तो ये देखिए ये दो दो सौ ग्राम दूध हमने लिया है, मतलब कब से बताऊँ तो ये कप दूध है। इसे डाल देते हैं, थोड़ा सा लौकी को इस तरह से दूध मिला देते हैं। इससे ये होता है ना कि अब हमारी लौकी जो है बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी और जो हम पहले नहीं दूध डाले थे उसके लिए कि, कि लौकी का स्वाद बिल्कुल हमें भून के ख़त्म करना था, तो लौकी की स्वाद ख़त्म हो चुकी है। अब हम इसे दूध ऐड कर दिए, दो मिनट बाद आप देख सकते हो लौकी बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है और इसे अच्छे से भुनेंगे अब इस तरह से। मीडियम हाई फ्लेम पे हमें भुनना है इसे, कोई हड़बड़ी मत करिएगा। थोड़ा सा कलर इसमें ऐड करते हैं जो ग्रीन कलर होता है, आप ऑप्शनल है, अगर आपका मन करे तो ऐड करिए, नहीं ऐसे भी आप खा सकते हो। लेकिन हाँ, ये कलर से बताऊँ थोड़ा सा सुंदर लगने जैसे हरी लौकी हरी होती है ना, तो थोड़ा सा हरा कलर ऐड करिए तो ये लौकी जब हमारी बर्फ़ी बनेगी तो बड़ी सुंदर सी दिखेगी। बस यही है फ्रेंड्स, बाकी इसमें कोई स्वाद वगैरह नहीं होता है और ना आपका स्वाद ख़राब करता है। मतलब जैसे होता है कोई चीज़ बेस्वाद, बस वही है इसमें, ना तो इसमें स्वाद है ना तो कोई मतलब ऐसा नहीं कि डाल दिया तो अच्छा नहीं लग रहा, ठीक है। और हाँ, ये ले रहे हैं हम सौ ग्राम मिल्क पाउडर और इसमें एक चम्मच घी ऐड करते हैं। अब इसे हम घी में मिला देते हैं। अब आप सोचोगे ये क्यों कर रही है, ऐसा करने से जो हमारा लौकी है, मतलब लौकी की हलवा बन रहा है ना, उसमें ऐड करेंगे तो बिल्कुल लम्स वगैरह नहीं पड़ेगा, गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी, लौकी में बिल्कुल घुल मिल जाएगी और बिल्कुल मावा का टेस्ट आएगा, क्योंकि हमने इसे घी भी ऐड कर दिया इसमें। तो आप एक चम्मच इसमें घी ऐड करके हमने इसमें मिला दिया। आप देख सकते हो कि मतलब ये बहुत प्यारा दिख रहा है कलर, ना तो बहुत ज़्यादा वाइट है ना बहुत ज़्यादा ग्रीन है, मतलब अच्छा लग रहा है देखने में, है कि नहीं। अच्छे से इसे भुनने भुनते जाएंगे। अभी हमें कुछ भी नहीं करना, इसे भुनना है बस। अब थोड़ा सा यह है कि मतलब जब कढ़ाई में चिपकेगा ना तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें घी ऐड कर देंगे। तो एक दो चम्मच घी आप ऐड कर दीजिए। बस ये दो चम्मच हमने ऐड कर दिया। अब घी का प्रोग्राम इसमें हमको लगता है ख़त्म हो गया, क्योंकि थोड़ा सा अब ये कढ़ाई छोड़ रहा है, हलवा वैसे रेडी हो चुका है जो बर्फ़ी वाला बना रहे हैं। तो थोड़ा सा जब ये कढ़ाई छोड़ने लगे, बिल्कुल चिकना हो जाए, तो समझ लीजिए कि हमारा हलवा तैयार है। तो आप थोड़ा सा इस तरह हाथ में लीजिए और इसे इस तरह डो बनाइए, बिल्कुल चिकना डो बन रहा है तो समझ लीजिए आपका हलवा बिल्कुल तैयार है। हो गया ना। अब हम क्या करेंगे, गैस बंद कर देंगे। ये देखिए बस हो गया हलवा। अब ये देखिए केक टिन ले रहे हैं और इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा घी लगा के इसे ग्रीस कर देंगे, ताकि जब हम इसमें बर्फ़ी सेट करें तो वो चिपके नहीं, आराम से हमारी बर्फ़ी सुंदर सुंदर सी निकल जाए। तो बस इसे हल्का सा इसे ग्रीस करना, बहुत ज़्यादा नहीं करना है फ्रेंड्स। और आपके पास अगर बर्फ़ी ट्रे है तो तो और है बढ़िया, अगर नहीं भी है केक टिन बर्फ़ी ट्रे नहीं है तो आप किसी थाली या प्लेट में भी इसे कर सकते हो। बस इस तरह परचुला की सहायता से इसे फैला देंगे, अच्छे से चिकना कर देंगे। बिल्कुल बर्फ़ी बना रहे हैं तो इस तरह से कर देते हैं। व्रत के टाइम पे फ्रेंड्स ये बहुत अच्छी चीज़ है। आपके घर में अगर कोई व्रत रखा है तो ज़रूर उन्हें बना के खिलाइए, मन प्रसन्न हो जाएगा और ढेर सारा आशीर्वाद भी मिल जाएगा, काम भी हो जाएगा। तो चलिए इसे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से सजा देते हैं। थोड़ा सा काजू बादाम से हमने इसे गार्निश कर दिया है। बहुत इसे क्या करेंगे, थोड़ा सा ये परचुला से ना दबाते हुए थोड़ा सा अंदर कर देंगे इसे, इस तरह से हल्का हल्का सा दबा देते हैं, ठीक है। ऐसे तो ऊपर ऊपर रहेगा वैसे ये अंदर हो जाएगा, ठीक है। बस फ्रेंड्स आज की ये लौकी की बर्फ़ी थोड़ी सी भी थोड़ी अच्छी लगी आपको तो प्लीज़ चैनल को एक लाइक they दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। और ये देखिए हमारे दो घंटे हमने छोड़ दिया था, दो घंटे बाद बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है हमारा बर्फ़ी। अब हम इसकी कटिंग कर देते हैं।
जो हम कटिंग कर रहे हैं ना, मुझे ऐसे ही बर्फ़ी पसंद है। आपको जैसा शेप पसंद है, आप वैसा शेप की कटिंग कर सकते हो। बिल्कुल आराम से करिए, नो टेंशन। तो देखिए हमारी बर्फ़ी बिल्कुल रेडी हो गई है फ्रेंड्स। और इसे ठंडा होने के लिए मतलब एक से डेढ़ घंटे में भी आप कर सकते हो, लेकिन दो घंटे छोड़ देते हैं ना तो बहुत बढ़िया से सेट हो जाता है और कटिंग करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। तो आप देख सकते हो प्यारी सी हमारी लौकी और कलर भी बड़ा प्यारा आया है फ्रेंड्स। अगर थोड़ी सी भी मैंने जैसे कहा कि थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा क्योंकि लौकी की बर्फ़ी आप कब बना रहे हो और बनाया था तो कैसा बना था। और थोड़े से इस तरह हम सजा देते हैं। आप जैसे मन करें जैसे सजाइए, कोई टेंशन नहीं है फ्रेंड्स। हर मायने में ये बर्फ़ी बहुत अच्छी लगती है। और हाँ, एक चीज़ कहना तो मैं ध्यान से उतर गया, इसे आप फ्रिज में रख दीजिए, पंद्रह बीस दिन आराम से इसे खा सकते हो। क्यों हाँ, क्योंकि हमने इसमें नारियल भी ऐड किया है और सारे मतलब ऐसा कुछ भी नहीं ऐड किया है जो वो टिकाऊ नहीं हो। तो इसे आप पंद्रह बीस दिन आप फ्रिज में रख के और खा सकते हो। तो हमने तोड़ के दिखाया तो आप देख सकते हो कितना अच्छा लच्छेदार सॉफ्ट हमारी बर्फ़ी बन के तैयार हुई है। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग भी जाइए, इंजॉय कीजिए, किचन में जाइए, फटाफट लौकी की बर्फ़ी बना लीजिए।